Hello friends, मेरे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं indoor plant ka डायरेक्शन चेंज करने वाली हूँ, क्योंकि indoor plant को भी धूप मिलना बहुत ज़रूरी होता है। ये नीचे में बहुत सारे मेरे जेड प्लांट रखा हुआ है, इसको मैं ऊपर रेलिंग पर रख देती हूँ ताकि इसको धूप मिले, फुल सनलाइट ऊपर रखने से मिल जाएगा, क्योंकि जेड प्लांट को धूप में रखना बहुत ज़रूरी है। मेरे टेरेस पर भी बहुत रखे हुए हैं, मैं पिछले वीडियो में भी आप लोग के साथ शेयर किया था कि जेड प्लांट को धूप मिलना बहुत ज़रूरी है। नीचे के जितने सारे पॉट में लगे हुए उसको मैंने रेलिंग पर रख दिया है, ऊपर में धूप लगेगा, नीचे में इसको धूप नहीं लग रहा था। अरे छोटे छोटे पॉट्स में जो मैं सिंगोनियम लगाई हूँ सब नीचे मैंने रख दिया था। ये देखिए, ताकि बंदर नहीं गिरा। मैं गांव चली गई थी नीचे रखकर, क्योंकि बंदर आते हैं हमारे यहाँ, ऊपर पॉट्स रखे रहता है उसको गिरा जाता है। अभी मैं आ गई हूँ इसलिए देखभाल करती रहती हूँ। और इधर डेकोर आइटम रख दिया है, इसके बीच में भी एक प्लांट रखूँगी। ये दीवार के साइड में धूप बहुत कम आता है, इसीलिए इधर जितने सारे जेड प्लांट थे सब मैंने ऊपर रख दिया है ताकि उसको धूप लगे। indoor plant को भी सनलाइट मिलना ज़रूरी होता है ठंड के मौसम में भी, क्योंकि बहुत कम आता है विंटर में धूप। इधर देखिए रेड कलर वाला ड्रेसेनिया प्लांट रख दिया है। और ये देखिए ये सब डाई प्लांटर्स मैंने बनाया था। देखिए वेस्ट मटेरियल का ये पाइप सबका ये सब में प्लांट जो लगे हैं इसको भी सनलाइट मिलना ज़रूरी है। नीचे में धूप नहीं मिल रहा था सबको, नियन पोथोज है सबको रेलिंग पर रख दी हूँ, ऊपर में धूप लगता है। अभी सुबह को मैं वीडियो बना रही हूँ साढ़े नौ बजे, लेकिन नीचे धूप नहीं आ रहा है, ऊपर में धूप लग जाएगा। ये देखिए इधर रबर प्लांट कोने में रख दे रही इस, इसमें भी सुबह का एक दो घंटा धूप मिल जाएगा और अच्छे से चलेंगे। रबर प्लांट को भी धूप मिलना ज़रूरी होता है। विंटर में ऐसे भी धूप बहुत कम आता है, खिलता है, इसीलिए indoor plant को भी धूप मिलना बहुत ज़रूरी है। और थोड़े सफाई करूँगी और सफाई करने के बाद मैं पुराने घरे हैं उसको corner में डेकोर करूँगी इसी वीडियो में। ये देखिए ये अम्ब्रेला प्लांट है, इसका लीव्स जो सूख गए हैं उसको कटिंग कर दे रही हूँ। ये देखिए कितना खूबसूरत ये अम्ब्रेला प्लांट लगता है। जब ये बड़ा हो जाएगा, घना बुशी हो जाएगा, तब बहुत खूबसूरत लगता है ये भी। इसको पानी की बहुत ज़रूरत होता है, इसमें रोज़ पानी दीजिएगा तो अच्छे से चलेंगे। इसी corner, corner में मैं घरे डेकोर करूँगी। इसको थोड़ी सफाई कर दे रही है। देखिए पुराना घड़ा हो गया है, इसके कलर अगर सब उखड़ गया है, इसमें मैं फिर से कलर करूँगी। पहले मैंने येलो कलर किया था, अब इस बार चेंज कर दे रही हूँ, ब्लू कलर कर दे रही हूँ। मेरे पास जो कलर ब-, रहते हैं उसी से मैं कलर कर देती हूँ, अलग से मैं कलर नहीं खरीद के लाती हूँ। ये बड़ा है इसीलिए मैं ये वाल में करने वाले ये पेंट है, वॉल पेंट, वो कर दे रहे हैं। ये एक्रेलिक कलर छोटे छोटे पॉट्स में करती हूँ। देखिए मैंने सूखने के बाद ये इसमें डिज़ाइन भी बना दिया है और ये छोटा वाला मटका में भी ब्लू कलर कर दिया है। मेरे पास दो मटके थे, एक में मैंने पिंक कलर किया है और एक में ब्लू और छोटे छोटे में दो में भी कलर कर दिया। इसमें थोड़ा डिज़ाइन बना दे रही हूँ। देखिए येलो कलर से डिज़ाइन बन गए हैं। जो डिज़ाइन आता है, ड्राइंग ज़्यादा बनाने आता नहीं है, लेकिन थोड़े बहुत आते हैं वहीं कर देती हूँ। इसमें देखिए मैंने पहले से ही प्लांट रखी हूँ, इसी को डेकोर करूँगी। चलिए दिखाती हूँ कैसे रखना है। इसे स्टैंड पर पहले बड़ा वाला घड़ा रख देती हूँ इस तरह। देखिए ये बहुत खूबसूरत लगेगा। ये पहले से मैंने कलर करके कलर करके तो आप लोग को दिखाया है, लेकिन डिज़ाइन मैंने पहले ही बना लिया था ताकि जल्दी सूख जाए एक्रेलिक कलर से। ये देखिए इसके ऊपर फिर से मैं बड़ा वाला घड़ा रखूँगी। ये देखिए ये बहुत सस्ते में मिल जाते हैं, बीस तीस रुपया में घड़ा मिल जाता है। जहाँ घड़े वगैरह मिलते हैं वहाँ हल्का सा भी टूटा रहता है, क्रैक रहता है या कोई किनारा उनारा, तो ये बीस या तीस रुपया में दे देता है वो लोग। वहीं से मैंने ये घड़ा लाई हूँ और ये छोटा वाला ऊपर रख देती हूँ, ऊपर से ये प्लांट रख दूँगी। इस पर कोई भी प्लांट रखिए, ये देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। इस तरह डेकोर हो गया, corner सज भी गया और खूबसूरत भी लग रहा है और घड़ा भी यूज हो गया। देखिए चलिए अब प्लांट सबको थोड़े धुलाई कर देती हूँ। बहुत दिन से धुलाई नहीं किया है, धूल वगैरह बैठ गया है। अभी का मौसम में बहुत धूल उड़ता है। दिवाली में सफाई हुआ था, उसके बाद से प्लांट सब इसी तरह था, सारे लीव्स पर धूल बैठ गया है। सबको थोड़े धो देती हूँ। ये देखिए और इसमें भी थोड़े पानी भर देती हूँ। इसमें पानी भी सूख गया है, देखिए इसमें भी पानी भर दूँगी और सारे प्लांट लीव्स को धुलाई करके उसके बाद नीचे का फर्श धो दूँगी। देखिए कैसा लगा वीडियो, वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करिएगा फ्रेंड्स, साथ के साथ शेयर भी कीजिएगा। ये देखिए डिफरेंट बच्चियाँ प्लांट कितने अच्छे से ग्रो हो रहे हैं और इस पर धूल कितना बैठ गया है। सबको धो देने से चप, पत्ते चमकने लगता है। देखिए इधर मनी प्लांट है, रेका पाम है। यहाँ पर जितने सारे प्लांट आप देख रहे हैं सारे indoor plant है। इसको टेरेस पर नहीं रखती हूँ, टेरेस पर फुल सनलाइट में रखने से सब लीव्स जलने लगता है, इसीलिए ज़्यादातर मैं इंडोर प्लांट नीचे ही रखती हूँ। और ये कोलियस लगाई हूँ यहाँ पर एक, देखिए कोलियस भी बहुत बड़ा हो गया है। इसको घना और पिंचिंग, घना करने के लिए पिंचिंग कर देती हूँ। और देखिए इधर बहुत सारे स्नेक प्लांट हो गए हैं। इधर सिंगोनियम है, एरो रूट है, ये सब बहुत अच्छे से चल जाते हैं। सुबह में एक घंटा ये सबको धूप मिल जाता है, एक या दो घंटा धूप मिलता होगा, इससे ज़्यादा नहीं मिलता है, फिर भी अच्छे से चल जाते हैं। ऊपर रेलिंग पर भी सब प्लांट रख दिए हैं, उस पर भी पानी से थोड़े छिड़काव करके धो देती हूँ। सारे पे मिट्टी जम गया है। ये देखिए, धोने के बाद कितने पत्ते चमकने लगते हैं और खूबसूरत भी लगता है। इसलिए प्लांट सबको बीच बीच में धुलाई भी करना बहुत ज़रूरी होता है, नहलाना ज़रूरी होता है, क्योंकि धूल बैठ जाने से पत्ते भी खराब होने लगते हैं। ऊपर हैंगिंग पॉट्स सब लगे हुए हैं, वो सब मैं नीचे से ही पानी डालकर धो देती हूँ। ये देखिए, दूसरे दिन धोऊँगी उस सबको। अभी नीचे कहीं सफ़ाई कर कर वीडियो ख़त्म करूँगी। अगला वीडियो फिर शेयर करूँगी। Thank you.